हेलो दोस्तों, welcome to online exam warriors. Online exam warriors के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, Bihar daroga एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है, तो आप लोगों को रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। तो इसी कड़ी में हम समान अध्ययन प्रश्न संख्या 2 लेकर के आए हैं, यानी कि टेस्ट नंबर 2 लेकर के आए हैं edu teria के वॉल्यूम 1 से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर इसी जीके जीएस से रिलेटेड आपको वीडियो मिलता रहता है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आपको आंसर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। अगर आप सेट लगाना चाहते हैं तो सेट भी लगा सकते हैं। तो लास्ट में आप अपना मार्क बताइएगा कि आपको कितना नंबर इस सेट में आया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है इसमें, अंतर्जातीय परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए, संविधान के अनुच्छेद 263 के अंतर्गत केंद्र और राज्यों के बीच समन्वयन स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति एक अंतर्जातीय परिषद का गठन करते हैं। यह अंतर्जातीय परिषद सरकारी आयोग के सिफारिश पर पहली बार जून 1990 में अंतर्जातीय परिषद की स्थापना की गई थी। अंतर्जातीय परिषद की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री या उनकी अनुपस्थिति में प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त कैबिनेट स्तर के मंत्री करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान मूल अधिकारों का अंश नहीं है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उद्योगों के प्रबंधन से श्रमिक की सहभागिता। राज्य के नीति निर्देशक तत्व में यानी कि भाग 4 में अनुच्छेद 43 के अंतर्गत राज्य कर्मचारी के लिए निर्वाह मंजूरी, शिष्ट जीवन स्तर आदि का प्रयास करेगा और राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद 43 के क में ही उद्योग को प्रबंधन में श्रमिक की भागीदारी का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 नंबर क्वेश्चन है, भारत में संघीय मंत्रिपरिषद के सदस्यों की कुल संख्या किससे अधिक नहीं हो सकती है? तो नहीं हो सकती है लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15% से। देखिए, 91वां संविधान संशोधन 2003 के तहत कहा गया था कि केंद्र तथा राज्य में मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या लोकसभा हो या विधानसभा हो, 15% से अधिक मंत्री नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विभाग गृह मंत्रालय के अधीन नहीं है? आंसर होगा विधि का कार्य। देखिए गृह मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले कुछ इस प्रकार हैं: आंतरिक सुरक्षा विभाग जो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं, राजभाषा विभाग, राज्य विभाग, सीमा प्रबंधन विभाग एवं जम्मू कश्मीर कार्य के विभाग, ये सभी गृह मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय में प्रति जवाबदेह नहीं होंगे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 361 में। अनुच्छेद 361 के तहत भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्ति का प्रयोग भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेही नहीं ले सकते हैं। अनुच्छेद 71 में राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित मामला की चर्चा किया गया है। अनुच्छेद 143 में राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय से सलाह लेने की चर्चा है और अनुच्छेद 257 के तहत संघ सरकार यानी केंद्र सरकार कुछ दशाओं में राज्य पर नियंत्रण कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 नंबर क्वेश्चन है, संविधान संशोधन के तहत मतदान के लिए आयु सीमा वर्ष 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया है। तो ये किया गया है आपका ऑप्शन नंबर ए, 61वां संवैधानिक संशोधन के द्वारा। यह संशोधन 1989 में किया गया था, जिसमें आयु को 21 वर्ष से घटाकर आपको 18 वर्ष कर दिया गया था। और 69वां संवैधानिक संशोधन 1991 के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया था तथा दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र के लिए विधानसभा का उपबंध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 7 नंबर क्वेश्चन है। 7 नंबर क्वेश्चन है, जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे कौन सा प्रश्न कहते हैं? तो उसे तारांकिक प्रश्न कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी। सदन में जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत चाहते हैं उसे तारांकिक प्रश्न कहते हैं और तारांकिक प्रश्नों का उत्तर मौखिक दिया जाता है, कोई लिखित नहीं होता, उसे मुंह से पूछकर ही और मौखिक रूप से ही उत्तर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए प्रतिनिधित्व किए गए हैं यानी आरक्षित किए गए हैं? तो यह किया गया है 131। कितना किया गया है? अनुसूचित जाति के लिए और अनुसूचित जनजाति के लिए 131 किया गया है लोकसभा में। उनमें से भी अनुसूचित जाति के लिए 84, अनुसूचित जाति के लिए 84 और अनुसूचित जनजाति के लिए 47 यानी कि 47, जनजाति के लिए 47। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा में धन विधेयक किसकी पूर्व अनुमति से पेश किया जाता है? तो ये किया जाता है राज्यपाल के पूर्ण अनुमति से। इस धन विधेयक राज्यपाल की पूर्व अनुमति से ही पेश किया जाता है और राज्यपाल की संस्तुति के बिना अनुदान किसी मांग को विधानमंडल में सम्मुख नहीं रखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति को न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए उपराष्ट्रपति पद के लिए? तो उपराष्ट्रपति हो या राष्ट्रपति हो, आपको 35 वर्ष की उम्र चाहिए। 30 वर्ष आपको राज्यसभा के लिए चाहिए। चलिए देखिए, उपराष्ट्रपति होने के लिए आपको भारत का नागरिक होना चाहिए, राज्यसभा की या 35 वर्ष होना चाहिए, या राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने योग्य होना चाहिए और निर्वाचित के समय कोई लाभ का पद धारण नहीं किया हो, तभी वह उपराष्ट्रपति बन सकते हैं। मदन मोहन पुंछी आयोग किसके अध्ययन के लिए गठन किया गया था? तो मदन मोहन पुंछी आयोग का गठन केंद्र राज्य संबंध के लिए किया गया था। यह आपको अप्रैल 2007 में केंद्र सरकार ने केंद्र और राज्य के संबंध की समीक्षा के लिए मदन मोहन पुंछी की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया और उन्होंने अपनी रिपोर्ट 2010 में सौंपी थी। तो मदन मोहन पुंछी आयोग का स्थापना 2007 में हुआ था और यह आयोग अपना रिपोर्ट 2010 में सौंपी थी सरकार को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में से कौन सी एक शीत महासागर धारा नहीं है? तो ये शीत महासागर धारा नहीं है, कुरोशियो धारा। कुरोशियो धारा यह प्रशांत महासागर की एक गर्म जलधारा है। कैलिफोर्निया जो है यह प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है। केनारी अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है और फॉकलैंड यह भी अटलांटिक महासागर की ठंडी एक जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 13 नंबर क्वेश्चन है, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी पूर्ववर्ती नदियां हैं। यह एक पूर्ववर्ती जल निकास अपवाह की सही परिभाषा निम्नलिखित में से कौन सी हो सकती है? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जो हिमालय श्रेणी के अस्तित्व में आने से पहले ही विद्वान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र की वनस्पति को किस नाम से जाना जाता है? तो शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र के वनस्पति को मेसोफाइटा के नाम से जाना जाता है। देखिए इसमें ट्रोपोफाइट है, यह उष्णकटिबंधीय जलवायु वाली वनस्पति है। उसके बाद आपको जेरोफाइट है, यह उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्र वाली है। और क्रायोफाइटा यह टुंड्रा और शीत प्रधान क्षेत्र की वनस्पति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा स्थलरुद्ध देश नहीं है? तो स्थलरुद्ध देश नहीं है ऑप्शन नंबर ए कोलंबिया। स्थलरुद्ध देश वे होते हैं जिनकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा समुद्र में नहीं मिलती है। प्रमुख महाद्वीपों में से सिर्फ उत्तरी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के अंदर कोई स्थलरुद्ध देश नहीं है। दिए गए विकल्प में आपको कोलंबिया को छोड़कर सभी स्थलरुद्ध देश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तो अक्षांशीय विस्तार है 6 डिग्री 4 मिनट से लेकर के आपको 37 डिग्री 6 मिनट तक। यह संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार है 37 डिग्री 6 उत्तरी अक्षांश तक, 6 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट तक भारत का अक्षांशीय विस्तार है। और उत्तरी अक्षांशीय विस्तार की बात करेंगे तो 8 डिग्री 4 मिनट 37 डिग्री 6 और उत्तरी अक्षांश है, जबकि दक्षिणी आपको हो जाएगा 68 डिग्री 7 मिनट से 97 डिग्री 25 पूर्वी देशांतर के बीच है। जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह अवरोध के कारण मुड़कर टेढ़ी मेढ़ी बहने लगती है, जो कहलाता है विसर्प। टेढ़ी मेढ़ी जो बहने लगती है वही कहलाती है विसर्प। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? तो यह आपको सिक्किम में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जायद फसल का उदाहरण है? तो जायद फसल का उदाहरण है पटसन। इसमें से जो आपको ककड़ी, खीरा, तरबूज ये सभी आपको खरीफ फसल हैं। सॉरी, ये पटसन जो है आपको जायद फसल नहीं है। खरी, खीरा, तरबूज और ककड़ी ये तीनों आपको जायद फसल हैं। ताप विद्युत परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? तो कौन सा जोड़ा आपका सही है? देखिए कोरबा जो उत्तर प्रदेश में है यह गलत है, आपको छत्तीसगढ़ में हो जाएगा। बी में है रामगुंडम, यह आपको तमिलनाडु है, यह आंध्र प्रदेश में होगा।
कवास गुजरात, ये सही है। और चौथा है तलचर, जो आंध्र प्रदेश में दिखा रहा है, यह आंध्र प्रदेश में नहीं उड़ीसा में है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंगथंगी गंजम किस पशु की प्रमुख नस्लें हैं? तो ये आपका बकरी की एक प्रमुख नस्लें हैं, जिसमें चंगथंगी, जमुनापरी, सिरोही और गंजम ये सभी बकरी के एक नस्ल हैं। अपातनी कहाँ का मुख्य जनजाति है? तो ये है आपको अरुणाचल प्रदेश की प्रमुख जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह तापमान जिस पाठ्यांक फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमाने पर समान होते हैं, तो यह होता है आपका ऑप्शन नंबर सी 40 डिग्री पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों समान होते हैं। नेक्स्ट है, लंबी दूरी के बेतार संचार के लिए किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है रेडियो तरंग के लिए। किसी वस्तु का आवर्धित आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का। अल्फा बीटा गामा की वेधन शक्ति आरोही क्रम यानी बढ़ते क्रम में क्या होगा? तो वेधन क्षमता सबसे ज़्यादा गामा किरण का होता है, उसके बाद बीटा का और सबसे कम अल्फा का होता है। तो 26 का ये हो जाएगा। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, गामा किरण की वेधन क्षमता सबसे अधिक और अल्फा किरण का सबसे कम। लेकिन आयनिक क्षमता इसका जस्ट अपोजिट होता है। अल्फा किरण का आयनिक क्षमता सबसे कम और वेधन क्षमता इसका आयनिक क्षमता सबसे अधिक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंगदैर्घ्य कितना होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा 3900 से 3800। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर चढ़ता है? आंसर होगा केशिकत्वीय घटना कारण। पेंडुलम में चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समय अवधि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो समय अवधि बढ़ जाएगा। इसका फॉर्मूला होता है T बराबर √L/G। तो L का मान स्थिर है जबकि G का मान घटता रहता है, अतः आवर्तकाल का मान बढ़ेगा। नेक्स्ट होता है, यदि तांबे के तार को दोगुना बढ़ा दिया जाए तो उसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो तांबे के तार को दोगुना बढ़ाने से उसका प्रतिरोध 4 गुना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 31 नंबर, निम्न में से कौन सी भौतिक राशि की इकाई वही है जो प्रतिबल का होता है? प्रतिबल यानी बल बराबर होता है तो बल बटा क्षेत्रफल, तो इसका आंसर हो जाएगा दाब का। दाब का भी होता है बल बटा क्षेत्रफल, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। किसी तत्व के परमाणु का परमाणु क्रमांक संख्या 17 है, द्रव्यमान संख्या 36 है, न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? तो परमाणु क्रमांक यानी Z बराबर हो जाएगा आपका 17, द्रव्यमान यानी कि A बराबर प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है, तो न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या और P और Z बराबर होता है, तो 36 में से आप 17 घटा दीजिएगा तो आपका 19 आ जाएगा, तो आप ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि Z बराबर P बराबर E होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कण बच जाता है जब हाइड्रोजन परमाणु अपने इलेक्ट्रॉन को खो देता है? आंसर होगा एक प्रोटॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 34 नंबर, मुद्रालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके एलॉय होते हैं? एलॉय यानी मिश्रण होते हैं, तो 34 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सीसा और एंटीमनी का, जिसमें सीसा 60 से 80% और एंटीमनी 20, इसे 10 से 20% हो गया। सीमेंट समानतः किसका मिश्रण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट का। निम्नलिखित में से किस एक में विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वाधिक जल का होता है और वह भी एक होता है? एल्कोहल एवं जल के मिश्रण से जल को अलग किया जा सकता है, अल्कोहल एवं जल को, तो इसका आंसर हो जाएगा आसवन विधि के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। सुक्रोज के जल अपघटन से क्या बनता है? आंसर होगा ग्लूकोज और फ्रक्टोज। पेट्रोलियम में लगी आग के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है? फोम प्रकार के। किस प्रकार के? फोम प्रकार के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आपको मिलान करना है, तो किसके किसके साथ होगा? तो कॉपर आपका हो जाएगा फंगस नाशी के साथ, पेनिसिलिन एक प्रतिजावक है, प्रतिजैविक है, तो आपका हो जाएगा 4 नंबर। यूरिया एक उर्वरक है और माइलेथायान हो जाएगा आपको कीटनाशी। तो आपका क्या हो गया? 3 4 1 2, 3 4 1 2, ऑप्शन नंबर ए हो गया। यूरिया का सूत्र होता है NH2CONH2। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के जीभ के किस क्षेत्र पर कड़वाहट का संवेदना होता है? कड़वाहट का संवेदना जो होता है पिछला भाग, जो पीछे से रहता है वह कड़वा होता है। मनुष्य के जीव के पिछला यानी पश्च वाला भाग जो होता है, जहाँ से अंदर लबलबी रहता है, वह भाग कड़वाहट होता है। और आगा वाला भाग जो होता है ना, जो सबसे जी का लोली का भाग, वह मीठा होता है। और पार्श्व यानी के किनारे वाला भाग यानी पीछे से जो पजरा है वह होता है खट्टा, और आगे से जो किनारा है वह होता है नमकीन। जैसे कि आपका ये जीभ हो गया, ये अगला वाला भाग है, ये पिछला भाग है, ये पार्श्व भाग है, तो ये भाग आपका खट्टा होता है, जो अंदर वाला भाग होता है क्या है, कड़वाहट, सॉरी कड़वाहट होता है। ये कड़वा होता है, ये मीठा होता है, और ये वाला भाग खट्टा होता है इतना, और ये वाला भाग नमकीन होता है। ये खट्टा और ये नमकीन, ये मीठा और ये कड़वाहट। यूरिया किसमें संश्लेषित होता है? तो 42 का आंसर होगा यकृत। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी मांसाहारी के भोजन में नहीं मिलता है। तो विटामिन सी हो जाएगा। और विटामिन डी सूर्य से प्राप्त होता है। दूध से दही संकलित करने वाला एंजाइम कौन सा है? तो यह है रेनिन। अगला है, निम्नलिखित में से किसका हृदय शिरायुक्त होता है? तो ये शिरायुक्त होता है मत्स्य यानी कि मछली का। किसी प्रतिक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसों के रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है। तो 46 का सी विसरण। गुणसूत्र किससे बनता है? तो ये बनता है डीएनए और प्रोटीन दोनों से। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कंजली झील किस राज्य में स्थित है? तो ये कंजली झील आपको पंजाब राज्य में स्थित है। जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम, तो यह आपको डी नंबर हो जाएगा 1974 में। द्वितीय उपभोक्ता क्या होता है? तो यह होता है आपका मांसाहारी। प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी, द्वितीय उपभोक्ता मांसाहारी और तृतीय उपभोक्ता सर्वाहारी। ये तृतीय उपभोक्ता सर्वाहारी।
निम्नलिखित में आर्द्रभूमि क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो ये डी है, चिल्का झील ये भी है, केवलादेव उद्यान ये भी है, ऊपरी गंगा ये भी है और भितरकनिका ये भी है। वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? 1980 में। वन संरक्षण अधिनियम 1980 में पारित किया गया था और इसे संशोधित किया गया था 1988 में। वन संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था 1980 में और संशोधित हुआ था 1988 में। और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम आया था 1972 में और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम आया था 1986 में। पर्यावरण संरक्षण 1986 में। निकृष्ट मुद्रा अच्छी मुद्रा को संचालन से बाहर कर देता है, यह है ग्रेशम का नियम। हृदय योजना के अंतर्गत बिहार के किस एकमात्र शहर का चयन किया गया है? तो यह किया गया है गया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में किया गया था? तो ये किया गया था आपको नाबार्ड का छठी पंचवर्षीय योजना। नाबार्ड की स्थापना 1982 में, 12 जुलाई 1982 में किया गया था और छठी पंचवर्षीय योजना का काल था 1980 से 85 और इसका स्थापना किया गया था 1982 में। आईपीसी किस स्टॉक एक्सचेंज शेयर मूल्य सूचकांक है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Mexico. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? आंसर होगा सी नंबर 1 और 2, 1 और 2, सेवा कर और बिक्री कर। निम्न में से कौन स्वराज दल का नेता नहीं थे? तो स्वराज दल का नेता नहीं थे श्रीनिवास अयंगर ये भी थे, चितरंजन दास ये भी थे, विट्ठल भाई पटेल ये भी थे, तो सी राजगोपालाचारी नहीं थे। Option number C. Chittaranjan Das के साथ मोतीलाल और श्रीनिवास अयंगर ने मिलकर के 1923 में स्वराज दल की स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके प्रयास से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय स्थापना किया गया था? आंसर होगा option number B, D K Karve के द्वारा। डी के कर्वे एक समाज सुधारक थे जिनके प्रयास से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया और महाराष्ट्र में समाज सुधारक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में उभर कर बाहर दिखाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 60 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करना है, कौन सा विद्रोह कब हुआ था और उसको आपको कालक्रम के अनुसार यानी कि समय अवधि के अनुसार उसको सजाना है। तो सबसे पहले देखते हैं नील विद्रोह। नील विद्रोह हुआ था कब? 1860। नील विद्रोह 1860 में हुआ था। उसके बाद हुआ संथाल विद्रोह। संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो 1856 में।
उसके बाद दक्कन विद्रोह, तो दक्कन विद्रोह हुआ था 1875 में। और उसके बाद सिपाही विद्रोह, तो यह तो सबको पता होगा 1857 में। तो पहला हुआ है 1856, 57, 60 और 75। तो 2 4 1 3, 2 4 1 3, 2 4 2 4 1 3, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। औरंगजेब की 1707 में मृत्यु के बाद मुगल सत्ता किसने संभाल रखी? ऑप्शन नंबर डी बहादुर शाह प्रथम ने। एक खुली प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से इंडिया सिविल सर्विसेज भारतीय के लिए प्रवेश निम्नलिखित में से किसने संभव बनाया? तो इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने। बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? आंसर होगा डी चन्हुद्रो। निम्नलिखित में से कौन सी रचना राजशेखर की नहीं? कर्पूर मंजरी ये भी है। उसके बाद आपको बाल रामायण राजशेखर की है, हरविलास ये भी राजशेखर की ही है। तो आपको और एक आता है इसका काव्य मीमांसा भी राजशेखर का है। एक और लिख लीजिए काव्य मीमांसा, काव्य मीमांसा, मीमांसा, ये चारों रचना इसी का है, तो इनमें से कोई नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो 1897 में यह किया गया था। कहाँ पर? बेलूर में। नेक्स्ट, शुंग वंश की राजधानी कहाँ थी? आंसर होगा विदिशा। शुंग वंश की राजधानी विदिशा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस अधिवेशन में कहा था गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं मर सकता? तो ये कहा था 1931 के कराची अधिवेशन में। तो कराची अधिवेशन 1931 में, ऑप्शन नंबर सी। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब किया गया था? तो 68 होगा, ऑप्शन नंबर सी 1936 में। अखिल भारतीय किसान सभा 1936 में। नेक्स्ट है, इसको मिलाना है, निम्न प्रश्नों को सही मिलान करना है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, इसका हो जाएगा आपका 1866। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन 1866। मद्रास महाजन सभा, तो यह हुआ था 1884 में। उत्तर प्रदेश किसान सभा, तो यह 1918 में हुआ था। और इंडियन सोसाइटी अब एक बच गया है 1872 में। तो आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी 4312। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने किसे कवि प्रिय की उपाधि दी थी? तो अकबर ने कवि प्रिय की उपाधि दिया था ऑप्शन नंबर बी बीरबल को, ऑप्शन नंबर बी।
बीरबल का मूल नाम महेश दास था। क्या नाम था? महेश दास, महेश दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 में जारी हरित पथ मोबाइल ऐप को उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था राष्ट्रीय राजमार्गों के किनारे वृक्षारोपण करना। राष्ट्रीय National Highway Authority of India. Bharat के किस राज्य में हाल ही में मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना की शुरुआत किया गया है? मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना उत्तराखंड में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित ससाकावा पुरस्कार 2019 किसे दिया गया है? Option number A PK Mishra को। भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास जिमेक्स 2020 संपन्न हुआ है? भारत श्रीलंका। सॉरी 74 का बी होगा। जिमेक्स है भारत और जापान के साथ, सॉरी मिस्टेक हो गया। कोविड-19 महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन था? D number Haryana. किस राज्य के डल्ले खुरसानी मिर्च को GI tag दिया गया? गोवा को। किसको दिया गया है? गोवा को। 77 बॉलीवुड के प्रसिद्ध किस कस्टम डिजाइनर का अक्टूबर 2020 में निधन हो गया है? तो भानु अथैया को। भानु अथैया को 1983 में ऑस्कर पुरस्कार के लिए नामित किया गया डिजाइनिंग के रूप में। हाल ही में किसे 2020 का wild life photographer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है ऐश्वर्या श्रीधर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न भारतीय राज्यों में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश। ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता था। हाल ही में चर्चा में रहे सूर्याधार झील, यह आपका हो जाएगा उत्तराखंड में है। हाल ही में चर्चा में रहे पन्ना टाइगर रिजर्व, ये भी आपको मध्य प्रदेश में है। नासा ने चंद्रमा पर पहला सेल्यूलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस कंपनी को चुना है? तो ये चुना है नोकिया को। 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर भारत ने किस देश के स्वास्थ्य शिक्षा से जुड़े संगठनों को 41 एम्बुलेंस और 6 स्कूल बसें को दान में दिया है? ऑप्शन नंबर ए नेपाल को। विश्व आर्थिक मंच के 50वां वार्षिक शिखर सम्मेलन 2020 में आयोजित किया गया, तो वह किया गया था स्विट्जरलैंड के दावोस में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो सीटों की संख्या आरक्षित है 38। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रो पैक्स टर्मिनल और रो पैक्स सेवा का उद्घाटन किस राज्य में किया है? 87 का डी नंबर गुजरात। हाल ही में आइवरी कोस्टा नए प्रधानमंत्री बने हैं, ये बने हैं हामिद बकायोको। विश्व दूध दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 जून को। मानव पूंजी सूचकांक 2020 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? तो सिंगापुर। ए प्रोमाइस्ड लैंड पुस्तक के लेखक बराक ओबामा हैं। भारत के 11वें मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? यशवर्धन सिन्हा को। निम्नलिखित में से प्रश्नों को सही मिलान नहीं है, तो किसका सही मिलान नहीं है? तो सिक्किम के गंगा प्रसाद राजपाल सही हैं, मेघालय के सत्यपाल मलिक भी सही हैं, नागालैंड के NR Ramya भी सही है, त्रिपुरा के नजमा हेपतुल्ला, तो त्रिपुरा का हो जाएगा रमेश वैस। क्या हो जाएगा? रमेश वैस। तो ये आप लोग सही कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी गलत है। विश्व मृदा दिवस 2020 का थीम क्या था? Keep soil alive, protect soil biodiversity. पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग हेतु भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो नॉर्वे के साथ। वाईफाई की सुविधा प्राप्त करने वाला 500वां रेलवे स्टेशन कौन सा बन गया है? तो मिदनापुर। भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया था? तो ये किया था मई 1974 में। पहला 18 मई 1974 में। कब किया था? 18 मई 1974 में। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Option number C Geneva. दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ यानी आसियान में कौन सा देश शामिल नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी मालदीव नहीं है। राधा मोहन कप जो संबंधित हैं ऑप्शन नंबर डी पोलो से। तो दोस्तों आज हम लोग टेस्ट नंबर 2 को कवर किए हैं जो edu teria के वॉल्यूम 1 से हैं। इसका फर्स्ट टेस्ट कुछ दिन पहले हुआ था, तब से बंद था, इसको फिर से हम लोग शुरुआत किए हैं। अब रेगुलर बेसिस पर आपको यह वीडियो मिलता रहेगा और करंट अफेयर का भी वीडियो मिलता रहेगा। अब बहुत जल्द ही आपको हिंदी का भी वीडियो आपको मिलने लगेगा आदित्य पब्लिकेशन से। तो आप लोग इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा ही लगा होगा तो लाइक कर ही दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ अपने सोशल मीडिया हैंडल से वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.